मित्रों, कर्मों का फल लौट कर के आता है। बात उस समय की है, प्रातःकाल स्नान करने द्रौपदी यमुना तट पर पहुँची। उसका सहज ही ध्यान एक साधु पर गया, जिनके शरीर पर एक लंगोटी मात्र थी। दूसरी बदलने के लिए किनारे पर रखी थी, पर हवा के एक झोंके से उड़कर पानी में बह गई। कुछ योग ही था कि जो पहनी थी वह भी पुरानी होने के कारण फट गई। लज्जा तक न ढकी जा रही थी। सोचा अब प्रकाश होने वाला है, भीड़ बढ़ रही है। उन्होंने एक झाड़ी में स्वयं को छिपा लिया। यह सारा दृश्य द्रौपदी ने देखा। उसके मन में साधु महाराज की मदद करने की बात आई। दूसरी धोती उसके पास नहीं थी, जो पहनी थी उसमें से आधी फाड़कर उस झाड़ी के पास पहुँची और बोली, पिताजी, मैंने आपकी कठिनाई समझ ली है। इस वस्त्र में आप अपनी लाज ढक लें, मैं अपने घर अपने कपड़ों से पहुँच जाऊँगी। साधु ने आँसू भरी आँखों से आशीर्वाद दिया। बात आई गई हो गई। भरी सभा में द्रौपदी को उसके बुजुर्गों के समक्ष कौरवों द्वारा अपमानित किया जा रहा था। दुःशासन उसे निर्वस्त्र कर रहा था। भगवान तक नारद ने पुकार पहुंचाई। भगवान ने कहा, कर्मों के बदले ही मेरी कृपा बरसती है। क्या कोई पुण्य है द्रौपदी के खाते में? जांचा परखा गया तो साधु को दिया वस्त्र दान हिसाब में मिला, जिसका ब्याज बढ़कर न जाने कितना हो चुका था। भगवान पहुँचे और समय पर द्रौपदी की मदद की। हजारों गज कपड़ा न जाने कहाँ से आता चला गया। मनुष्य सुकर्म करे तो उसका पुण्य फल उसे मिलता ही है। स्वयं का कुछ किया न हो तो विधाता मदद कैसे करे। सच ही कहा गया है, जो इंसान जैसा कर्म करता है उसका उसी हिसाब के अनुसार फल मिलता है। इसलिए हमें अच्छा कर्म ही करना चाहिए। अच्छे कर्म का फल अच्छा ही होता है और बुरे कर्मों का फल बुरा ही होता है। एक दिन किया हुआ अपना कर्म अपने समक्ष अवश्य आता है। सभी अच्छे और बुरे कर्मों का फल हमें ब्याज सहित मिलता है।